आपका अपने चैनल लानाश्टीचिंग में स्वागत है आज हम बाजू का डिजाइन बनाने जा रहे हैं इसके लिए बाजू का सिप काट लिया है बाजू की लंबाई सारे पाच इंच है और चौडाई सारे आठ इंच है हम बेश सेंटर पर मार्क लगा देंगे पर सुटाइब कर लिए इस सेंटर पर नीचे इंच मार्क लिए और इसे आपर राउंड शेक देंगे पहले हमने बॉक्स बना लिया आप इसे हम राउंड शेक देंगे तो देखिए हमने इसे बना लिया है अब इसे हम काट लेंगे अब हमें एक कप्रा लेंगे और इसे बंद करेंगे इसके लिए हमने पट्टी को काट लिया है हम पट्टी को जोड़कर उपर से लगाते हुए सिलाई कर देंगे पहले पहले उपर से हम लगाते हुए पूरे कटिंग में सिलाई करेंगे अब हलका हलका कट मार कर इसे पलट लेंगे और यहां पर एक सिलाई भी कर देंगे तो देखिए हमने पलट कर अची तरह से बना दिया है इसमें पलट पढ़ायी चारम जाठाऊ अर चाम चूराई चूण लगाएंगे इसे पलट कर देखिए formation कर दोट थोड़ा पूरते पर हम चूण लगाते जाएंगे देखें थोड़ा मुड़ते वे चुन लगा रहे हैं और अब सेम उसी तरह हमें नीचे भी चुन लगाना है सेम उसी चुन को सीधा करते वे हमें नीचे भी सिलाई कर देनी है जो चुन हम उपर लगाएं उसी सीधा करते हुए सिलाइक करते जाने है प्रेंज जिन लोगों ने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं की है यह उन्ह daí देख रहे हैं आपको आपको मिलती रहे हमारी चुन क्लीट हुए और हम वीटि करते हुए से सिलाइक करनी है जो सुर्ब्सक्राइब लिए एक पीन लगते जाएंगे षाय इन तैकर हमारी तक डाइक देखिट आच़ा नहीं कि पीन लगते हैं और एक काइच मे अच्छा आचि तीसे करें लिए और ऐवन यहें किbyक दूब nós अब निकालते जाएंगे, और शिलाई लगाते जाएंगे, तो देखिए हम इसे यहां पर सिलाई कर दिया है, अब नीचे हमें एक कपडा लिए है, और नीचे बोटम पर पैप्रिंग लगाएंगे, इसे डबल फोल्ड मोडते हुए पहले उपर से शिलाई कर देंगे, और इसे मो तो अग हमारी बाजू कम्प्लीट हो गई है आपको यह बाजू कैसा लगा कमेंट बोक्स में बताईएगा झाल